Hello my dear students, welcome again to the channel Hamari academy. और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारा न्यू टॉपिक, जिसमें आज हम स्टार्ट करने वाले हैं CSV file. ठीक है, CSV file के बारे में तो आपने सुना ही होगा कि ये हमारा एक टॉपिक है class 12 cs का, और जो कि हम पढ़ रहे हैं computational thinking and programming 2 के अंदर, जो कि है हमारी यूनिट 1। और यूनिट 1 में हमने ऑलरेडी कवर कर चुके हैं कुछ और पार्ट्स, जिसमें हमने पहले पार्ट में पढ़ा था फंक्शंस, दूसरे पार्ट में पढ़ा था हमने Introduction to Files, जिसमें हमने डिफरेंट टाइप की फाइल्स पढ़ी थी, टेक्स्ट फाइल, बाइनरी फाइल और CSV file. इसके बाद हमने पढ़ा पार्ट 3, जिसमें हमने कवर किया टेक्स्ट फाइल, किस तरीके से उसको एक्सेस किया जाता है, रीड राइट अपेंड, सारे मोड्स उसमें पढ़े हमने। इसके बाद हमने बाइनरी फाइल्स पढ़ी, इसमें भी सारे मोड्स किस तरीके से एक्सेस किया जाता है, क्या होती हैं, ये सारी चीज़ हमने वन शॉट में कवर किए हैं पार्ट 4 में। और अब हम आ चुके हैं पार्ट 5 में, जो कि आज है हमारा CSV का पार्ट। ठीक है, जो ये सारी फाइल्स है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिन्हें आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं with the help of Google Drive, या फिर आप व्हाट्सएप पे या टेलीग्राम पे भी इनको एक्सेस कर सकते हैं। तो आज हमारा स्टार्ट होने वाला यूनिट 1 का <clears throat> जो टॉपिक है वो है हमारा CSV file. पूरा हम वन शॉट में कवर करेंगे विथ प्रैक्टिकल्स, और इससे आसान तरीके से पूरे यूट्यूब पे आपको कहीं पे भी ये वीडियो नहीं मिलने वाला है। मैं इतने आसान शब्दों में समझाऊंगा, इतने आसान प्रोग्राम बनाऊंगा दो कि आपको कहीं भी और भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एज इट इज आपको ध्यान में रख लेना है कि किस तरीके से CSV file को एक्सेस किया जाता है, रीड किया जाता है, राइट किया जाता है। तो हम जो फॉलोइंग टॉपिक्स आप देख रहे हैं इन सबको आज पढ़ने वाले हैं। तो फटाफट से देख लेते हैं क्या क्या है। उससे पहले कि आपको बोलूं कि यहाँ पे जो लिखा हुआ है वो पढ़ लें कि सब्सक्राइब Hamari Academy ऑन यूट्यूब। क्यों सब्सक्राइब करना है? ताकि आपको आने वाले टॉपिक का नोटिफिकेशन मिल जाए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि CSV file होती क्या है, फिर इसके बाद देखेंगे कि CSV module क्या है, इसके बाद हम open and close CSV file किस तरीके से एक CSV file को ओपन किया जाता है, क्लोज किया जाता है। इसके बाद हम पढ़ेंगे writer क्लास की अलग-अलग मेथड्स को, जिसमें हम Writerow और Writerows का यूज करना सीखेंगे। इसके बाद read from a CSV file, यानी कि हमें CSV file से कुछ रीड करना है तो एक रीडर मेथड है, उसका यूज करना हम सीखेंगे। और ये सारे टॉपिक्स हमारे cbse class 12 cs के हैं, चाहो तो एज इट इज आपको प्रिंटेड फॉर्म में वहां दिख जाएगा। तो ये सारे टॉपिक्स हम अभी कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा सबसे पहला टॉपिक जो कि है CSV file. तो पहले तो बात कर लेते हैं कि आखिर CSV file होती क्या है। तो CSV file का फुल फॉर्म होता है कॉमा सेपरेटेड वैल्यू। ठीक है, ऐसी फाइल जिसके अंदर जो भी डेटा है वो कॉमा सेपरेटेड फॉर्म में रहेगा उसे हम कौन सी फाइल बोलते हैं, CSV file. और जो हमारा डेटा रहेगा वो किस फॉर्म में रहेगा, प्लेन टेक्स्ट के फॉर्म में। जैसे ये लिखा हुआ है ना, ये सब चीजें, ये सब क्या है, टेक्स्ट फॉर्म में है डेटा। तो ऐसे ही CSV file में भी डेटा हमारा प्लेन टेक्स्ट के फॉर्म में रहेगा, लेकिन कॉमा सेपरेटेड मतलब कि वैल्यूज कॉमा से सेपरेट दिखेंगी। अब कैसी दिखती हैं, क्या होंगी, हम आगे अभी बना के ही देखेंगे, पर अभी के लिए हमें क्या समझना है कि जो CSV file रहती है उसमें डेटा हमारा किस फॉर्म में रहता है, कॉमा सेपरेटेड। ठीक है, that stored, that stores structured data. Structured मतलब ऐसा डेटा जो रोस या कॉलम के फॉर्म में रहता है स्प्रेडशीट में या किसी डेटाबेस में, उन डे-, उन डेटा को स्टोर करने के लिए हम कौन सी फाइल यूज करते हैं, CSV file. ठीक है, यानी कि हमारे पास जैसे कोई डेटा है, नेम, रोल नंबर, एज, और उसमें डेटा लिखा हुआ है कुछ कुछ, तो ये किस फॉर्म में है, टेबुलर फॉर्म में डेटा, यानी कि रोज और कॉलम के फॉर्म में डेटा। जैसे हम टेबल बनाते थे क्लास इलेवेंथ में, रोज और कॉलम्स रहते थे उसमें, या हमने <clears throat> डेटा फ्रेम बनाया था उसमें भी रोज और कॉलम रहते हैं। तो इस तरीके के डेटा को हम स्टोर करने के लिए CSV file का यूज करते हैं। अब हमारे पास जब इतनी सारी चीज़ थी, एक्सेल था और डेटाबेस टेबल्स थी, तो हमने CSV फॉर्मेट क्यों चुना डेटा को स्टोर करने के लिए, ये भी एक बात है। तो याद रखना कि जब हम CSV file का यूज़ करके डेटा को एक्सेस करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाता है और जो हमारे फाइल्स रहती हैं वो हमारे जगह भी क्या करती हैं, कम लेती हैं। ठीक है, यदि जगह कम लेगी तो सीधी बात है कि हम कहीं पे भी उनको ज़्यादा क्वांटिटी में चीज़ों को स्टोर कर सकते हैं। क्लियर। और CSV file को यूज़ करने से क्या होता है कि जो जहाँ पे ज़्यादा डेटा यूज़ हो, जा, स्टोर होता है, बहुत ज़्यादा डेटा स्टोर करना रहता है, तो हम वहाँ पे CSV file का यूज़ करके ही स्टोर कराते हैं। Clear. A CSV file made up of lines where each line represent row in a table. ठीक है, CSV file में एक के बाद एक लाइन लिखी रहती है और हर एक लाइन का मतलब होता है कि वो किसी टेबल की एक रो है, और हर एक जो कॉमा सेपरेटेड वैल्यू है वो किसको रिप्रेजेंट करती है, कॉलम की वैल्यूज को रिप्रेजेंट करती है। ठीक है, A CSV files are saved with extension CSV। जो भी हमारी CSV file रहती है उसका एक्सटेंशन क्या रहता है, डॉट CSV। सेम उसी प्रकार जैसे कि हमारे <coughs> टेक्स्ट फाइल का एक्सटेंशन होता था dot T X T, binary file का एक्सटेंशन होता था डॉट डी ए टी, ऐसे ही CSV file का एक्सटेंशन होता है डॉट सी एस वी। ठीक है, यहाँ तक की बात आपको समझ में आ गई। CSV is common format for exporting and importing data from spreadsheet and database. जब भी हमें स्प्रेडशीट यानी कि रोज और कॉलम के फॉर्म में, एक्सेल वाले फॉर्म में कोई डेटा है या डेटाबेस से कोई डेटा को इंपोर्ट करना है या उसमें एक्सपोर्ट करना है, तो हमेशा हम क्या यूज करते हैं, CSV, ठीक है, ज्यादातर हम CSV यूज करते हैं। Note, you should know that comma is a popular delimiter you will get in most CSV file. जब भी आप कोई भी CSV file ओपन करोगे तो ज्यादातर CSV file में जो भी डेटा रहेगा वो कॉमा से सेपरेटेड आपको मिलेगा, ठीक है। बट ऐसा जरूरी नहीं है या कंपलसरी नहीं है कि हम सिर्फ कॉमा ही यूज करें डेटा को सेपरेट करने के लिए। हम चाहें तो कॉलन भी यूज कर सकते हैं, सेमी कॉलन यूज कर सकते हैं और अलग-अलग सिंबल्स का यूज करके भी हम डेटा को सेपरेट कर सकते हैं। लेकिन मोस्ट कॉमन वे क्या है हमारा, कॉमा। ज्यादातर हम कॉमा यूज करते हैं और भाई का नाम कॉमा सेपरेटेड वैल्यू है तो ज्यादातर वही यूज किया जाता है। क्लियर? CSV file के बारे में कोई प्रॉब्लम नहीं। चलिए आगे बात करते हैं। अभी हम बनाएंगे तो और भी क्लियर होने वाला है कि आखिर CSV file बनाई कैसे जाती है। क्रिएटिंग आ CSV file, दो तरीके बताऊंगा, दोनों बहुत आसानी। सबसे पहले कि यदि हमें CSV file बनाना है तो हम क्या करते हैं, डेस्कटॉप पे जाएंगे, कहीं भी चले जाओ, डेस्कटॉप पे जरूरी नहीं है, और कोई भी टेक्स्ट एडिटर में सपोज करो कि मैं ये टेक्स्ट डॉक्यूमेंट ओपन करता हूँ, <coughs> नोटपैड ओपन कर लो, ठीक है, और इसको मैं क्या करता हूँ, ओपन, ठीक है। अब हम जाते हैं यहाँ पे CSV file का डेटा लिखना है, तो मैंने लिखा name comma age comma class, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज। देखो कॉमा सेपरेटेड है और वैल्यूज है, ठीक है। देखिए ये बीच में कॉमा लगाया, फिर दूसरी वैल्यू लिखी, फिर कॉमा लगाया, ये तीसरी वैल्यू, मतलब ये क्या हो गई हमारी एक CSV का डेटा लिख दिया। और ये एक रो, अभी मैंने बताया था कि यदि हमने ये सिंगल लाइन लिखी है तो ये एक रो को रिप्रेजेंट करती है किसी भी टेबल की, ठीक है, यानी कि हेडिंग हो गई ये तो अपनी। अब हमें डेटा लिखना रहता है तो इसमें हम लिख देते हैं योगी, और एज हो गई हमारी 17 और क्लास हो गई हमारी 12, ठीक है। तो ये हो गया हमारा दूसरा डेटा। तीसरा हम लिख देते हैं नीलू, कॉमा लिख देते हैं 16 और लिख देते हैं अपन क्लास ट्वेल्थ। तो ये हो गया हमारा दूसरा डेटा। और तीसरा डेटा हमारा लिख देते हैं हम <clears throat> अमित कॉमा अठारह कॉमा बारह, सॉरी बारह, ठीक है। तो हमने बोला था कि जो हर एक लाइन रहती है वो क्या कहलाती है, कॉलम हमारे टेबल की रोज। और ये जो हमारा हर एक डेटा रहता है, ये नेम पहले कॉलम का पहला डेटा, एज दूसरे कॉलम का डेटा, तीसरा कॉलम ये, ठीक है, ऐसे ही है। ये पहला कॉलम, ये दूसरा, ये तीसरा, मतलब नेम में योगी, नीलू और अमित है, एज वाले कॉलम में 17, 16, 18 है और क्लास में 12, 12, 12 तीनों में है। अभी ये CSV फॉर्मेट में नहीं, सॉरी डेटा तो हमारा CSV फॉर्मेट में है लेकिन ये फाइल CSV नहीं है। अब फाइल को CSV बनाने के लिए हम इसमें क्या करते हैं, सेव एज में जाते हैं, फाइल में जाके, और इसको किस, अ, किसी भी नाम से यूज कर लो। <clears throat> हमने लिख दिया S T U underscore data और data dot C S V, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ नहीं सेव कर रहा, चाहो तो यहीं पे सेव कर देता हूँ फिलहाल के लिए। ये मैंने कर दिया सेव, ठीक है। अब इसको हाइड कर देते हैं। अब देखो ये जो हमारा डेटा है ये देखो किस फॉर्म में आ गया, <coughs> एक्सेल के फॉर्म में आ गया। S T U under store data है। इसके यदि हम प्रॉपर्टीज में जाएंगे तो ये क्या बताएगा कि ये डेटा किस form, Microsoft Excel comma separated value file, यानी कि dot C S V file. ये किस तरीके की फाइल बन गई, dot C S V file हमारी बन गई, ठीक है। और यदि हम इसको ओपन करके देखेंगे तो जैसा मैंने बताया था कि ये डेटा किस फॉर्म में आएगा, टेबुलर फॉर्म में। देखो ये रोज और कॉलम के फॉर्म पे हैं, मतलब कि ये कैसा हो गया हमारा टेबुलर डेटा, ठीक है। और यदि हम इसको नोटपैड में ओपन करेंगे तो ठीक ये इस प्रकार से दिखेगा। तो समझ में आया एक CSV file किस तरीके से बनी और किस तरीके से उसमें डेटा को लिखा जाता है, ये क्लियर हो गया। और चाहे तो हम डायरेक्टली एक्सेल ओपन करके और सब ऐसे नाम लिख के अजय और बारह और बारह ऐसा कुछ लिख के भी हम फाइल में जाके और सेव एज में जाके और स्टूडेंट डेटा और कोई भी फाइल बोल दो अंडर स्कोर न्यू में जाके यहाँ से सेव एज टाइप में भी आप सिलेक्ट कर सकते हो कि हमें किस तरीके की फाइल सेव करनी है, CSV, ठीक है। एक्सेल में तो वो एक्सेल के फॉर्म में ले लेती है। यदि हम अपन इसको <clears throat> यहाँ से CSV comma delimited form save करेंगे तो ये इस नाम से भी CSV फॉर्मेट यहाँ से डायरेक्टली भी सेव हो जाएगी। ये हो गई सेव, <coughs> सेव क्लियर, ये हो गया सेव, ऑलरेडी एग्जिस्ट नो। अब देखो इसको क्लोज करा, अरे do you want to save changes to made student dot date dot new, yes save, ये सेव, यस यस, ठीक है। अब देखो ये जब हम ओपन करेंगे student dot date dot new तो ये देखो ये क्या हो गई हमारी, ओपन हो गई हमारी <coughs> फाइल, ठीक है। और यदि इसी को हम नोटपैड में ओपन करेंगे तो ठीक वैसे ही डेटा बताएगा जैसा अभी हमने देखा था। ओपन विथ में जाऊंगा और यहाँ पे नोटपैड में ओपन करूंगा तो क्या होगा, ये देखो अजय भी आ गया और कॉमा सेपरेटेड फॉर्म में आएगा, यानी कि एक ये CSV file है और इनको दोनों तरी-, तरीके से बनाना हमने सीख लिया। डायरेक्टली एक्सेल से भी डेटा डाल के और डॉट सी एस वी से सेव कर लो, या फिर नोटपैड में डेटा कॉमा कॉमा से लिखकर भी हम क्या कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। ये दोनों तरीके ही लिख दिए हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है। In notepad paste the following data और write in columns of Excel directly and save as CSV file, यहाँ लिख दिया ताकि आपको बाद में कोई प्रॉब्लम ना जाए। और ये डेटा को आप ऐसा लिख लेना, ये ध्यान में रहेगा आप लोगों के, ठीक है। Name comma class comma birthday month और इस तरीके से। <coughs> ओके, चलिए आगे बात करते हैं, होप समझ आ गया होगा। चलिए अब बात करते हैं CSV module के, जो कि इसके बाद वाला टॉपिक था अपना, कि हमको जब बाइनरी फाइल को एक्सेस करना रहता था तो हम यूज करते थे क्या, पिकल मॉड्यूल, ठीक है। अब हमारे पास आ गई है CSV file. तो CSV file को एक्सेस करने के लिए पाइथन में हमारे पास है CSV module. जब भी हम CSV module को इंपोर्ट करते हैं तो जो हमने अभी तक ऊपर देखे थे ना कौन कौन से फंक्शन, रीडर, राइटर, ठीक है, इन सबको हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। To open a CSV file in Python we import CSV module in the first line. जो सबसे पहली लाइन लिखी जाती है वो क्या लिखी रहती है, import CSV। To read from CSV file call reader function using reader object. हम क्या करते हैं, एक रीडर क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं और उससे रीडर हमारे फंक्शन को कॉल करते हैं, तो वो जो फाइल में लिखी रहती चीजें हैं वो सारी की सारी हम रीड कर सकते हैं, ठीक है। तो <clears throat> CSV module को हम सबसे पहले इंपोर्ट करते हैं और रीड करने के लिए हम रीडर का ऑब्जेक्ट बनाते हैं। कैसे बनाते हैं, क्यों बनाते हैं, वो सारा हम आगे आने वाले टॉपिक्स में देखेंगे। ठीक इसी प्रकार हमने अभी रीड करना सीखा, यदि राइट करना रहता है तो हम क्या यूज करते हैं, राइटर क्लास, और राइटर क्लास का यूज करके राइटर का ऑब्जेक्ट बनाते हैं और उस राइटर के ऑब्जेक्ट से कॉल करते हैं दो मेथड्स या फंक्शन, ठीक है। जब हमें सिंगल रो को राइट करना रहता है, मान लो कि हमारे पास सिर्फ एक ही लाइन है, यानी कि एक ही रो है टेबल की, एक सिंगल रो को हमें क्या करना है, CSV में इंसर्ट करना है, तो हम फंक्शन यूज करते हैं Writerow, यानी कि सिर्फ एक लाइन जाएगी हमारी फाइल में। और यहाँ पास हम बहुत सारी लाइनें हैं, उनको हमें हमारी फाइल में सेव करना है CSV file में, तो हम कौन सा फंक्शन कॉल करते हैं, Writerows, ठीक है। बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, ये Writerow है मतलब सिंगल रो, और रोस है मतलब बहुत सारी रो, ठीक है। सिंगुलर प्लूरल हमको पता है, और यहाँ लिखी दिया है for single line and for multiple lines. Clear? <clears throat> बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, opening and closing file in Python, ठीक है। अब हमें चाहे रीड करना हो या राइट करना हो, सबसे पहला काम हमें क्या करना रहता है, फाइल को ओपन करना। यदि आपने टेक्स्ट फाइल और बाइनरी फाइल ऑलरेडी पढ़ के आई हैं तो इस, इसमें ओपन करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। जैसे टेक्स्ट फाइल ओपन करते थे वैसे ही हम बाइनरी फाइल ओपन करते हैं, और जैसे हम बाइनरी और टेक्स्ट फाइल ओपन करते थे वैसे ही हम CSV file भी ओपन करते हैं, ठीक है। तो ओपन करने से पहले हम सीधे सीधा लिख लेते हैं Import CSV, जो हमारी सबसे पहली लाइन आती है। इसके बाद हम कौन सा फंक्शन यूज करते हैं, <clears throat> ओपन।
ओपन फंक्शन दो पैरामीटर लेता है, जिसमें पहले पैरामीटर में हम फाइल का नेम और उसका पाथ देते हैं। यदि फाइल डायरेक्टली यदि हमारे PYTHON MODULE वाले फोल्डर में है तो हम डायरेक्टली नाम से काम चल जाता है, लेकिन फाइल यदि किसी और लोकेशन पे है तो हमें पूरा पाथ देना पड़ता है, जो कि हम अभी प्रैक्टिकल के देखेंगे। जब हम प्रैक्टिकल करेंगे तो हम आपको बताएंगे किस तरीके से पाथ देते हैं। यदि हमें सिर्फ पढ़ना है तो राइट मोड में ओपन करते हैं। यदि हमें उस फाइल में कुछ रीड राइट करना है यानी कि उसमें लिखना है तो हम राइट मोड में ओपन करेंगे, और लिखे हुए के बाद से लिखना है तो हम उसको अपेंड मोड में ओपन करेंगे। और ये पूरा फंक्शन हमें एक फाइल ऑब्जेक्ट रिटर्न करता है, जिसको हम फाइल ऑब्जेक्ट नाम की वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं। और ये फाइल ऑब्जेक्ट का नाम आप कुछ भी देख सकते हैं क्योंकि एक वेरिएबल है, ठीक है। फाइल ऑब्जेक्ट लिखो, एफ ऑब्जेक्ट लिखो या सिंपल एफ लिख दो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ये हो गया फाइल को ओपन करने का तरीका। और क्लोज करना है तो इसी फाइल ऑब्जेक्ट के साथ में हम क्लोज फंक्शन कॉल कर देते हैं टू क्लोज CSV file, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए, तो ये हो गया ओपनिंग एंड क्लोजिंग फाइल। आगे हम जब कोडिंग करेंगे तो इसका यूज बहुत ज्यादा होने वाला है। अब आते हैं सबसे मेन चीजों पे कि हम एक CSV file से डेटा किस तरीके से रीड कर सकते हैं with the help of reader function, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, CSV, import CSV। सबसे पहली लाइन हम क्या लिखेंगे, CSV, यानी कि जो मॉड्यूल है उसको हम इंपोर्ट करेंगे। फिर हम क्या करेंगे, सीधी बात है, <clears throat> रीड करना है तो पहले क्या करना पड़ेगा, रीड करने के लिए कोई भी चीज, मान लो आपको कंप्यूटर साइंस ही पढ़ना है तो कंप्यूटर साइंस की बुक को रीड करने के लिए सबसे पहले बुक को उठाओगे और बुक को क्या करोगे, ओपन करोगे। तो सबसे पहली लाइन क्या आएगी, ओपन की, ठीक है। और ओपन में हम क्या करते हैं, दो पैरामीटर बताते हैं कि भाई कौन से टॉपिक से पढ़ना है और किस मोड में पढ़ना है। पढ़ना है तो हम बता देते हैं आर मोड, और कहाँ से पढ़ना है वो बता देते हैं कि student dot C S V, यानी कि इस फाइल को ओपन करो और यहाँ से हमको पढ़ना है, ठीक है। मतलब जो भी बुक है कुछ भी है, तो हमारी फाइल का नाम मान लो student dot C S V है, तो हम बता देते हैं कि स्टूडेंट सी एस वी को ओपन करना है और किस मोड में ओपन करना है, राइट मोड में। और ये सारी चीजें किसको पता है, इस फाइल ऑब्जेक्ट को पता है, ठीक है। तो ये सारी चीज फाइल नाम के इस ऑब्जेक्ट में आ गई <clears throat> यहाँ पे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, रीडर फंक्शन का यूज करेंगे। कैसे एक्सेस करते हैं उसको, C S V dot reader, जो भी हमारा CSV module है उसका ऑब्जेक्ट का यूज करते हैं और लिखते हैं C S V dot reader function, और इसमें पास कर देते हैं यही फाइल का ऑब्जेक्ट, क्योंकि रीडर का काम है पढ़ना, लेकिन पढ़ेगा कहाँ से उसको कैसे पता चलेगा। तो इस ओपन ने बता दिया, ओपन की जो सारी चीज थी वो फाइल में स्टोर थी और इसी फाइल को हमने यहाँ पे पास कर दिया, मतलब इसको पता चल गया कि student dot C S V में है सारी चीजें और वहीं से मुझको रीड करना है, क्योंकि ये रीड मोड में है और रीडर फंक्शन है तो वो पढ़ेगा ही, ठीक है।
अब ये जो सारी चीज़ें पढ़ने के बाद इसके पास आई, उसने फाइल में सब रीड कर लिया, वो किस नाम के वेरिएबल में चला गया, डेटा नाम के वेरिएबल में हमारा स्टोर हो गया, ठीक है। अब क्योंकि ये फाइल थी और इसमें बहुत सारा डेटा था, मल्टीपल डेटा था, एक दो तीन चार पाँच जितना भी डेटा था वो बहुत सारी मल्टीपल लाइंस में था, तो हम डायरेक्टली प्रिंट स्टेटमेंट से प्रिंट नहीं कर सकते। तो हमने क्या लगाया, एक loop for I in data, यानी कि ये जो डेटा वेरिएबल है इसमें जितने भी आई हैं, मतलब कि जितनी भी लाइंस ऑफ रो हैं, इनको बारी बारी रीड करो और क्या करो, प्रिंट आई, ठीक है। फॉर लूप है, लूप मतलब आई की वैल्यू जीरो होगी, फिर वन होगी, फिर टू होगी, मतलब जब तक है डेटा, ठीक है, आई इन डेटा, जब तक भी आई है, मतलब कि एक वेरिएबल लेते हैं हम कि जितने भी उसमें आई है, जितना भी डेटा है उसको क्या करो, बार बार ही एक्सेस करो और प्रिंट आई, और उसको क्या करते चलो प्रिंट कर दो। और जब सारा कुछ प्रिंट हो जाए तो लास्ट में हम क्या कर दो, फाइल को क्लोज कर दो। भाई जब पढ़ लिया तो हम क्या करते हैं, किताब को बंद करके रख देते हैं, खुली किताब नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि बुजुर्गों ने कहा है कि खुली किताब से हमारा ज्ञान उड़ जाता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा किसी भी फाइल को रीड करने का तरीका। तो चलिए इसको रीड करके देख लें किस तरीके से रीड करते हैं प्रैक्टिकली, फिर हम आगे देखेंगे किस तरीके से इसको राइट किया जाता है। <coughs> तो मैं इसको डायरेक्टली कॉपी कर लेता हूँ ताकि हमें ज़्यादा कोड ना लिखना पड़े और हमारा समय भी <coughs> बच जाए। ओ माय गॉड, बहुत खेद चाहता हूँ क्योंकि मेरा अभी एनाकोंडा ओपन नहीं है तो थोड़ा ये टाइम लेगा। चलिए अपने जुपिटर नोटबुक पे क्लिक कर दिया, होप ये जल्दी स्टार्ट हो जाए। जब तक थोड़ी सी और बकवास कर लेते हैं कि हमने क्या किया। सबसे पहले ये सारी चीज़ें की, इंपोर्ट की एस सी एस वी, फिर हमने ओपन की, फिर रीडर का यूज़ करके क्या किया, क्या बना दिया हमने डेटा का, सॉरी रीडर का यूज़ करके हमने क्या किया, फाइल को ऑब्जेक्ट पास किया और वो सारी चीज़ डेटा में आ गई, ठीक है। चलिए तो ये हो गया हमारा ओपन। अब हम जाते हैं <coughs> न्यू में और पाइथन थ्री फाइल में जाते हैं और यहाँ पे हम क्या करेंगे, सिंपली जो हमारा कोड है उसको पेस्ट करेंगे, ठीक है। होप आपने अब तक फास्ट फॉरवर्ड कर ही चुका होगा क्योंकि आजकल का ज़माना रील्स वाला हो गया है तो ज़्यादा देर कोई रुकता नहीं है किसी के लिए। चलिए तो अब हम आ गए import dot C S V, ये सारी लाइन यहाँ पे एज इट इज़ पेस्ट हो गई है। थोड़ा सा ये सॉफ्टवेयर थोड़ा हैवी है तो ये थोड़ा समय लेता है, तो खेद चाहता हूँ मैं आप लोगों से कि आपने थोड़ा धैर्य बना के रखें। ये आ गया। अब मैं क्या कर देता हूँ इसको, यहाँ पे जो हमारा पाथ है, पहले तो मैं बता दूं कि भाई अपन रीड कहाँ से कर रहे हैं डेटा को, ठीक है। तो रीड करने के लिए हम जाते हैं दिस पीसी पे, और दिस पीसी में मेरे पास एक सॉफ्टवेयर नाम का फोल्डर है। उस सॉफ्टवेयर में मेरे पास एक <coughs> csv files नाम का फोल्डर है। ये फोल्डर कहीं पे भी हो सकता है आपके यहाँ पे, ठीक है। इसमें देखो स्टूडेंट नाम की फाइल है जो कि मैंने डेस्कटॉप पे भी बनाई थी, उसी को मैंने कॉपी पेस्ट यहाँ पे कर दिया। इसको ओपन करके दिखा देता हूँ पहले।
<coughs> सॉरी, इसको ओपन करके दिखा देता हूँ कि इसमें क्या लिखा है। योगी, नेहा, अमित और अजय। इसको अजय अच्छे से कर देते हैं बेचारा, कोई बात नहीं, नहीं हो रहा तो <coughs> ठीक है, कैपिटल में ही हो गया, वाह मजे हो गया अजय के तो। ये हो गया सेव। तो इसमें यही डेटा है। अब देख लेते हैं क्या होता है इसके साथ में। ठीक है, ये स्टूडेंट नाम का हमारे पास csv files में डेटा सेव है, बट क्योंकि ये csv files नाम के फोल्डर के अंदर है तो हमें क्या करना पड़ता है, इसकी प्रॉपर्टीज में जाना रहता है। <clears throat> ये तरीका बता रहा हूँ आपको कैसे कर सकते हो आप। और ये जो लोकेशन दिख रही है यहाँ पे राइट क्लिक करके इसको सिलेक्ट करके इसको कर लो बेटा कॉपी। ठीक है, अब कॉपी करने के बाद हम क्या करते हैं, फिर से हमारे जुपिटर नोटबुक पे जाते हैं जो कि है हमारे ब्राउज़र में, और यहाँ पे हम करते हैं पेस्ट। ठीक है, अब यहाँ पे लगाते हैं अपवर्ड स्लैश। ठीक है, ये हो गया अपवर्ड। <clears throat> जब कॉपी करोगे तो डाउनवर्ड स्लैश आएगा हमारे पास। हमें उसको चेंज करके कैसे स्लैश लगाना है, अपवर्ड, क्योंकि हमें ऊंचाइयों की तरफ जाना है। ठीक है, नीचाई में नहीं जाना है, गहराई में नहीं जाना है, डूब सकते हैं, हमें हमेशा निरंतर आगे बढ़ना है। ठीक है, अब देखो हमने क्या दिया, जो मैं आपको बोल रहा था कि भाई सिर्फ नाम से काम नहीं चलेगा, हमें रास्ता भी बताना पड़ेगा कि फाइल कहाँ पर है। ठीक है, क्यों? क्योंकि हमारे <clears throat> PYTHON जहाँ पे इंस्टॉल है उस वाले फोल्डर में नहीं है। ठीक है, नहीं तो तुम बोल दो स्कूल वाले टीचर से, नहीं नहीं सर उसमें तो ऐसा बताया था कि पाथ भी देना है, आप नहीं दे रहे ये वो। तो याद रखना जब वो मॉड्यूल वाले फोल्डर जहाँ हमारा PYTHON इंस्टॉल है, यदि वही फाइल है तो हमें ये सब लिखने की जरूरत नहीं है। लेकिन फाइल हम कहीं और बना रहे हैं, डेस्कटॉप पे, सी ड्राइव पे, डी ड्राइव पे या फोल्डर के अंदर फोल्डर, तो वहाँ तक का पाथ हमें देना रहता है। देखो यहाँ तक दिखा है, एफ ड्राइव में CSV वाले csv files नाम के फोल्डर के अंदर है स्टूडेंट डॉट सी एस वी, उसको रीड करना है। <clears throat> अब रन करें, ओह प्रिंट आई, इसने प्रिंट आई में एक्सपेंडेड आइडेंटेड ब्लॉक ये यहाँ पे पेस्ट हो गया, इसको एक आगे बढ़ाना पड़ेगा और रन। ठीक है, ये आ गया हमारा डेटा रीड होकर। ठीक है, बहुत इजी था, बिल्कुल <clears throat> इजी था कि नहीं था? इजी था तो इसको लाइक करें, लाइक करें, लाइक करें वीडियो को कि हाँ इजी था, कुछ भी नहीं था। सिंपल हमने फाइल को रीड किया, ओपन फंक्शन से पता बताया उसका पाथ कि वो फाइल कहाँ पर है, रीड मोड में ओपन किया और रीडर के यूज से C S V dot reader के यूज से हमने क्या किया, उसको दे दिया वो फाइल का ऑब्जेक्ट और वो सारा डेटा आ गया डेटा में, डेटा नाम के वेरिएबल में। अब डेटा नाम के वेरिएबल में मल्टीपल रोज में था डेटा, तो हमको उसको एक बाई एक प्रिंट करना था, तो हमने उसको क्या करा, फॉर लूप में डाल दिया, तो वो प्रिंट हो गया। क्लियर? चलिए तो अब हम आगे बढ़ सकते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा write into data CSV file using writer. अब हमने पढ़ना तो सीख लिया कि भाई हमने सब कुछ पढ़ लिया, अब पढ़ तो लिया लेकिन एग्जाम में जाके हमें कॉपी मिली और हमने लिखा ही नहीं कुछ, तो नंबर कैसे मिलेंगे? <clears throat> तो हमें क्या करना पड़ेगा, पढ़ने के बाद लिखना भी सीखना होगा कि यदि हमने कुछ याद कर लिया है, कुछ भी कर लिया है, तो हम उसको लिखेंगे कैसे। तो हम देख लेते हैं कि एक CSV file में राइट कैसे किया जाता है। The CSV writer class has two method that we can use to write data to CSV. जब हमें CSV file में डेटा को डालना रहेगा तो हमको CSV writer class ने दो मेथड दिए, ठीक है। रीडर क्लास में तो रीडर फंक्शन था, लेकिन राइटर में हमारे पास क्या है, <clears throat> दो मेथड दिए। उन दोनों का यूज करके हम डेटा को डाल सकते हैं CSV file में। तो सबसे पहली मेथड है Writerow, ठीक है, जो कि हमारे टॉपिक में है Writerow और Writerows, जिसमें हम पहली मेथड पढ़ रहे हैं write row. The write row method takes in iterable data as its parameter and then writes the data to your CSV file in a single row. ये क्या करती है, <clears throat> Writerow का काम क्या है कि जो सिंगल लाइन ऑफ डेटा है, जब भी हमें उसको स्टोर करना रहता है तो हम Writerow का यूज करते हैं। Clear? One popular uses of write row method is using it to write the field of your CSV file. जो हेडिंग रहती है, जो सबसे पहली लाइन लिखते हैं ना, नेम, क्लास, एज, उनको जब भी लिखना रहता है तो हम Writerow मेथड का यूज <coughs> करते हैं। क्लियर? चलो तो आगे बढ़ते हैं और इसका कोड देखते हैं कि ये है क्या, ठीक है। तो Writerow का यूज करना भी बहुत ही ईजी है। <clears throat> सबसे पहली लाइन हम लिखेंगे Import CSV, फिर फाइल को ओपन करेंगे, ठीक है, उसको बता देंगे कि फाइल कहाँ पर है और मोड हमेशा हमेशा क्या हो जाएगा हमारा राइट, क्योंकि हमें डेटा को डालना है। <clears throat> तो डाटा को डालना है तो हम क्या करेंगे, राइट मोड में ओपन करेंगे। डेटा को पढ़ना होता तो हम उसको रीड मोड में ओपन करते। Clear? F underscore write equal to C S V dot writer. अब हम क्या बनाएंगे, राइटर जो हमारा क्लास है उसका क्या बनाएंगे, <clears throat> ऑब्जेक्ट, ठीक है, क्योंकि हमने क्या पढ़ा है, राइटर के ऑब्जेक्ट को क्या करना है, कॉल करना है। राइटर का ऑब्जेक्ट कॉल करेंगे तभी हमारा डेटा इंसर्ट होगा। तो हमने क्या लिखा, C S V dot writer और उसका ऑब्जेक्ट बनाया एफ अंडर स्कोर राइट। जैसे रीडर के अंदर हम फाइल का ऑब्जेक्ट डालते थे, ऐसे ही राइटर के अंदर भी फाइल का ऑब्जेक्ट जाएगा, क्योंकि उसको पता कहाँ कैसे चलेगा कि कहाँ पर है वो फाइल और कैसे उसमें <clears throat> डेटा जाना है, ठीक है। तो ये फाइल को ही पता चलता है, जो ओपन फंक्शन से जो भी हमारा डेटा आता है वो फाइल के ऑब्जेक्ट में रहता है और वही हम रीडर या राइटर के पैरामीटर में डालते हैं, तो उसको पता चल जाता है भाई कहाँ से पढ़ना है और कहाँ से लिखना है, मतलब कहाँ पर लिखना है। तो राइटर में एफ डाला C S V dot writer को कॉल करके। <clears throat> अब रीडर होता तो वो इसमें आ जाता पूरा डेटा, बट हमें तो डेटा डालना है, तो इस जो ऑब्जेक्ट बना हुआ है एफ डॉट राइट ऑब्जेक्ट, जरूरी नहीं है कि आप इसको एफ डॉट राइट लिखें, इसको एफ भी लिख सकते हैं, रीड लिख सकते हैं, जो आपको नाम देना वो देख सकते हैं, ठीक है। बट क्योंकि ये राइटर क्लास का ऑब्जेक्ट है तो मैंने एफ अंडर स्कोर राइट लिख दिया। और इसका यूज करके हमने क्या किया, कॉल किया <clears throat> राइट रो को, क्योंकि ये सिंगल लाइन ऑफ डेटा को हमको इंसर्ट करना था, तो हमने क्या किया, राइट रो को कॉल कर दिया। अब हमें यदि ये नीचे की तीन रो भी इंसर्ट करनी है तो हम इसी राइट रो को चार पांच बार लिख दें, जितने बार लिखेंगे उतनी बार ये एक एक लाइन चल चल के वो डेटा इंसर्ट कर देगा। तो हमारा ऐसा करके हम मल्टीपल डेटा भी स्टोर कर सकते हैं। क्लियर? तो ये हो गया तरीका। इसको हम चला के और देख लेते हैं आप लोगों के सामने। तो ये हो गया डेटा हमारा कॉपी, कंट्रोल सी, और हम जाते हैं हमारे <coughs> csv file पे। फाइल में जाते हैं न्यू नोटबुक, फाइल में जाते हैं न्यू नोटबुक पाइथन थ्री फाइल, ठीक है। और यहाँ पे हम कर देते हैं इसे पेस्ट। आओ जल्दी आओ। <clears throat> ये हुआ हमारा डेटा पेस्ट, ठीक है। ये हो गया कंट्रोल वी। अब, अब हम फिर से क्या करते हैं, ये स्टूडेंट, इसकी जगह हम कुछ और लिख देते हैं, एम्प्लॉय, कुछ और, स्टूडेंट ही रहने दो, नेम वगैरह, नेम क्लास भी था ना उसमें, चलो स्टूडेंट, अरे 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 यहाँ आएगा, सॉरी कैप्स लॉक ऑफ करो, स्टू अंडरस्कोर न्यू अंडरस्कोर डेटा, इस नाम से हमने फाइल बनानी है। अब इस नाम से फाइल तो बन जाएगी, लेकिन कहाँ बनेगी हमें नहीं मालूम, क्योंकि हमने पाथ नहीं दिया। तो हम क्या कर सकते हैं, <clears throat> वही पाथ उठा लो जहाँ बनानी है, इसको मैंने कर लिया कॉपी और यहाँ कर दिया पेस्ट, ठीक है। क्या बनाया मैंने कि <clears throat> ओपन करो किस मोड में, राइट मोड में, और ये क्या हो जाएगा, student underscore new underscore data dot C S V नाम से <coughs> हमारी फाइल बन जाएगी। क्लियर? बनेगी कि नहीं बनेगी अभी बताते हैं। अब सुनो, मैंने पहले भी बता चुका है जब हम टेक्स्ट या बाइनरी फाइल पढ़ते थे कि यदि कोई चीज़ राइट मोड में ओपन कर रहे हैं और इस नाम की फाइल नहीं है तो वो क्या करता है, एक न्यू फाइल क्रिएट कर देता है, और है तो उसी में डेटा डाल देता है। तो जब हमने ओपन किया हमारा CSV file वाला फोल्डर, तो इसमें उस नाम की कोई फाइल नहीं है। हमारे पास है सिर्फ स्टूडेंट, स्टूडेंट अंडरस्कोर न्यू और स्टूडेंट अंडरस्कोर न्यूज़। चाहते तो हम इनमें से कोई भी फाइल का नाम दे के इनमें डेटा डाल सकते थे और वो डेटा ओवरराइट हो जाता और इनमें आ जाता। बट हमें कॉन्सेप्ट भी समझना है कि इनकेस यदि हमने गलत नाम दे दिया तो क्या होगा, उस नाम से वो क्या करेगा, फाइल को क्रिएट कर देगा। तो मान लो हमने स्टूडेंट न्यू अंडरस्कोर डेटा, हम चाहते थे कि नई फाइल बन जाए, तो हमने क्या किया, राइट मोड में यहाँ पे <clears throat> नेम दे दिया, ठीक है, और ये सारी वैल्यूज दी। अब आपको इन सबसे प्रॉब्लम हो रही हो तो बोलोगे कि सर आप तो बोल रहे थे single line of row, single line of row, तो अपन इस कोड को और सिंप्लीफाइड कर देते हैं। कभी फ्यूचर में एग्जाम में लिखने को आ गया कि Writerow से किस तरीके से डेटा इंसर्ट होता है, तो आपको सिर्फ ये तीन लाइन, सॉरी चार लाइन लिख के आनी है, ठीक है। चलिए, तो इसको जब हम रन करेंगे <clears throat> तो क्या हो गया, ये हमारा डेटा रन हो गया, ये लिखा वन आ गया, मतलब कि हमारी फाइल चल गई है। अब हम जाएंगे वहीं हमारे फोल्डर में और यहाँ पे जाके जब हम रिफ्रेश भी नहीं करना पड़ रहा, क्या लिखा हुआ है, student underscore new underscore data, इस नाम की फाइल आ गई है। और जो भी हमने उसको डेटा दिया था <clears throat> वो क्या हो गया है, इसमें आके पहली लाइन में आके वो राइट हो गया। ये देखो name <clears throat> class and section, clear. अब इसी तरह यदि हमें मल्टीपल डेटा स्टोर करना रहता तो हम क्या करते, इसी के नीचे मल्टीपल लाइंस लिख देते, कंट्रोल कंट्रोल जेड, ठीक है। ये सारे हमारे पास डेटा आ गया। अब हम इसको क्या कर देंगे, रन कर देंगे, ठीक है। ये परमिशन बता रहा है, मतलब कि हम क्या कर सकते हैं <clears throat> उसी फाइल में ये नहीं ले रहा है, हम क्या करते हैं फाइल का नाम चेंज कर देते हैं student dot new dot datas. अब इसको क्या करते हैं रन। <clears throat> अब हम देखेंगे कि जो हमारी न्यू फाइल क्रिएट हुई है उसमें देखो ये student dot new dot datas नाम की जो फाइल हुई है, इसको जब हम ओपन करेंगे तो क्या होगा, ये name class section Yogi first A नाम, जो भी हमारा डेटा था <clears throat> वो क्या हो गया, हमारा लाइन बाय लाइन <clears throat> स्टोर हो गया। अब देखो एक कॉन्सेप्ट और बताता हूँ, ये देखो स्टोर तो हुआ, पर क्या हो रहा है, ये एक एक लाइन छोड़ छोड़ के ये हमारा स्टोर कर रहा है हमारे डेटा में। तो ऐसा तो हमें नहीं चाहिए, ठीक है, हमें खुद को चाहिए होता तो कोई बात ही नहीं। मान लो कि हमारे क्लाइंट ने बोल दिया कि भाई ये तुम्हारा डेटा तो एक एक लाइन छोड़ के आ रहा है, ऐसे में हमें प्रॉब्लम जा रही है, तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक थर्ड पैरामीटर लिखते हैं जिसको बोलते हैं न्यू लाइन। कौन सा आता है, न्यू लाइन।
New line is equal to space, क्या लिखेंगे, new L I N E line, ठीक है। न्यू लाइन इक्वल टू हमने क्या लिख दिया, <coughs> स्पेस। अब इसको रन करेंगे, ये वही परमिशन डिनाइड वाली आ गई। इसको हम डेटा, डेटा डबल एस कर दो, ठीक है। अब रन करो, अब ये हमारा डेटा चला गया। हमने क्या लिखा, new line equal to blank, यानी कि जो न्यू लाइन है वो नहीं आएगी, ठीक है। ये आपको ध्यान में रख लेना है कि जब हम न्यू इक्वल टू ब्लैंक कर देते हैं तो जो हमारी मल्टीपल लाइन वाली जो <coughs> वो एरर है वो क्या हो जाती है, रिमूव हो जाती है, ठीक है। अलग-अलग ऑपरेटिंग सिस्टम में अलग-अलग कोड रहते हैं न्यू लाइन के, तो वैसे तो अपने को यूज नहीं है उसका। बस ध्यान रखो कि जब भी हमारी डेटा में स्पेस आती है, एक एक लाइन छोड़ के डेटा आता है, तो हम क्या करते हैं, जो हमारा ओपन वाला फंक्शन है उसमें हम क्या लिख देते हैं, ये <clears throat> एक्सेस मोड के बाद new line equal to null लिख देते हैं या ब्लैंक लिख देते हैं। इससे क्या होता है कि जो मल्टीपल रोज में जो स्पेस है वो हट जाती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पहला तरीके का डेटा को इंसर्ट करने का। और चाहो तो इतना भी लिख सकते हो और स्क्रीनशॉट ले लो, एग्जाम में एज इट इज चेप देना। क्लियर। चलिए <clears throat> नेक्स्ट हमारा है टॉपिक, आओ नेक्स्ट टॉपिक Writerows. अभी हमने सिंगल लाइन ऑफ डेटा को इंसर्ट करना सीखा, अब हम यूज करेंगे Writerows मेथड का। देखो the writerows method है similar uses to writerow method, दोनों का काम डेटा को इंसर्ट करना ही है CSV file में, but the only difference is that while the writerow method writes a single row to CSV file, you can use writerows method to write multiple rows to a file. Writerows का यूज करके आप एक से ज्यादा लाइन को एक साथ क्या कर सकते हो, इंसर्ट कर सकते हो। क्लियर। चलिए तो इसका भी हम कोड देख लेते हैं। Write data into CSV file using writerows, ये गलत लिख दिया यहाँ, एस भी होना चाहिए, <clears throat> ठीक है। तो ये करेक्शन करके डाल दूंगा, या अभी रिकॉर्डिंग में आपने सुनी लिया है। Import CSV file, सबसे पहला काम CSV file को इंपोर्ट करना, दूसरा फाइल ओपन करना, राइट करना है तो एक्सेस मोड के आगे हमारा राइट, क्लियर। <clears throat> और अब हम बनाएंगे राइटर का ऑब्जेक्ट, जो कि हमने वहां तक, मतलब कि ऊपर की तीन line as it is same है। अब देखो क्योंकि हमें मल्टीपल डेटा स्टोर कराना है तो हमने क्या बनाया, लिस्ट ऑफ लिस्ट। उसमें लिस्ट में सिर्फ तीन ही डेटा था। अब हमने क्या करा, ये देखो यहाँ से यहाँ तक के इतने डेटा को और ऐड कर दिया, ठीक है। बहुत ही आसान एग्जाम्पल है। देखो उसमें हमारे पास क्या था, एक सिंगल लिस्ट थी, ऐसी थी ना, यहाँ से यहाँ तक की चीजें नहीं थी। अब हमने क्या कर दिया, लिस्ट के अंदर भी बहुत सारी लिस्ट दे दी। ये हो गई समझ लो एक दो तीन चार लिस्ट दे दी। अब क्या हो गया, ये मल्टीपल डेटा। अब ये मल्टीपल डेटा इकट्ठा उसमें नहीं जा पाएगा, तो हम क्या यूज कर रहे हैं, writer ऑब्जेक्ट। <clears throat> dot write rows, ठीक है। सॉरी ये राइटर गलत लिख दिया मैंने, यहाँ पे आएगा F underscore write dot write rows, और इसमें हमने क्या पास कर दिया, ये हमारा डेटा, जिस डेटा को हमको क्या करना था, इंसर्ट करना था। क्लियर। चलिए मैं इसको कॉपी करता हूँ और आपको वहां पे ही एक्सप्लेन करता हूँ कि हम क्या करना चाह रहे हैं। <clears throat> एक सेकेंड, यही फाइल ले लेते हैं, न्यू फाइल ले लेते हैं। एक सेकेंड, यहाँ तक तो चीज़ें सेम थी, इसको बैक करो, इसको कंट्रोल वी करो, इसको हटाओ, ये हो गया। क्लियर। चलिए इसको थोड़ा जमा देते हैं तो थोड़ा सिंपल अच्छा लगेगा और अच्छा कर देते हैं। अब समझ में आ रहा होगा कि अपने पास लिस्ट के अंदर लिस्ट है, ठीक है। ये एक लिस्ट, ये एक लिस्ट, ये एक लिस्ट और एक ये लिस्ट, ये चार लिस्ट हो गई। क्लियर। और ये राइटर नहीं होगा, ये होगा एफ डॉट राइट, क्योंकि अपन ने इसी नाम से बनाया है ना ऑब्जेक्ट, ये हमारा ऑब्जेक्ट है तो <clears throat> इसी से ही एक्सेस होगा। और चाहो तो एफ डॉट क्लोज लिख के फाइल को क्लोज कर लो, एफ डॉट क्लोज, क्योंकि हम फाइल को क्लोज भी करते हैं। ये एक लाइन और जोड़ दी, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि एक नई फाइल बना लेते हैं, इसमें लिखते हैं student underscore W R I T E write R O W S, ठीक है। स्टूडेंट डॉट राइट रोज वाला डॉट सी एस वी से हमने क्या बनाया, फाइल बनाया, ठीक है। क्लियर। इसमें ये इन्वर्टेड कॉमा गलत लगे हैं, इनको मैं सही कर दूं पहले, तभी चलेगा ये। कॉपी पेस्ट करने से ऐसी एरर्स आप ध्यान में रखें। देखो एक तरफ ऐसे बिंदी वाले लगे हुए हैं और इस तरफ ये, तो कलर तो वैसे ही चेंज दिख रहा है, तो आप भी एरर समझ सकते हैं, ठीक है। अब हो गया हमारे पास डेटा, ये लिस्ट ऑफ लिस्ट है, तो ये लिस्ट यहाँ से यहाँ तक लिस्ट ओपन हुई और इसके अंदर भी जो क्या है डेटा <clears throat> लिस्ट के फॉर्म में, मतलब ये कैसा डेटा है, मल्टीपल डेटा है या मल्टीपल रोज ऑफ डेटा है। इसलिए हमको क्या यूज करना पड़ा, राइट रोज, और इसमें हमने ये क्या कर दिया, जो ये सारी लिस्ट है वो इस नाम के वेरिएबल में है तो उसी वेरिएबल को पास कर दिया। रन करते हैं, ये हो गया क्या हमारा रन, ठीक है। समझ में नहीं आया वहीं से देख लेते हैं, फोल्डर में हमारे पास आ जाएगी स्टूडेंट अंडरस्कोर राइट रोज नाम की एक फाइल। तो ये गए हमारे इसमें, और रिफ्रेश जब हम करते हैं <clears throat> ये हमारे लास्ट में है स्टूडेंट डॉट राइट रोज, इसको हम ओपन करेंगे तो ये देखने को मिला name, age, city, Ajay forty Bhopal, Neelu twenty three Delhi, Ram fifty Pune, ठीक है।
तो इस तरीके से क्या होगा, हमारा जो भी डेटा है वो हमारी CSV file में आ जाएगा। वेट अ मिनट, यहाँ पे कॉमा नहीं लगा था इसलिए वो हमारी फाइल्स के डेटा चिपक गए। एक मिनट में इसको फिर से रन करता हूँ। <clears throat> इसको हम कर देते हैं स्टूडेंट्स डॉट Writerows और अब इसको रन करते हैं, ठीक है। अब हमारे पास एक और फाइल मिलेगी, उसमें हम क्लिक करते हैं तो अब हमारा डेटा बिल्कुल सिस्टमेटिक है। नेम में हमारा आएगा अजय नीलू नीलू राम, एज में 40 23 50 और सिटी में भोपाल दिल्ली एंड पुणे। तो ये क्या हुआ, एक बार में हमारा जो मल्टीपल डेटा है वो क्या हो गया है, स्टोर हो गया है। यही हमने पढ़ा था यूजिंग Writerows, कि जब हमें एक से ज़्यादा रो को एक साथ इंसर्ट करना है तो हम क्या यूज करते हैं, Writerows. इसमें दो करेक्शन है, इस writer की जगह एफ राइट आएगा, क्लियर, और यहाँ पे रोज में एस नहीं लिखा हुआ, ठीक है, जो कि मैंने कोडिंग में आपको ऑलरेडी बता चुका है, तो आप वहां से भी चाहें तो इसका प्रिंट स्क्रीन ले सकते हैं, क्योंकि ये पीडीएफ फाइल है इसलिए मैं यहीं कहीं <clears throat> चेंज नहीं कर सकता। और इसी के साथ ये हमारा टॉपिक यहाँ पे ख़त्म होता है। Thanks for watching and don't forget to subscribe and share with friends, ठीक है। आप फ्रेंड्स के साथ शेयर करें वीडियो को, सब्सक्राइब करें, लाइक करें यदि वीडियो पसंद आया है। अब हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक आएगा स्टैक का, और हमारी जो यूनिट 1 है वो पूरी की पूरी कंप्लीट हो जाएगी। ये न्यू वीडियोस हैं, ओल्ड वीडियोस ऑलरेडी डली हुई हैं, ये भी प्लेलिस्ट में डल जाएगी, ठीक है। आपको नेटवर्किंग वाली वीडियो चाहिए, कुछ भी चाहिए तो आपको चैनल पे मिल जाएगी। क्लास ट्वेल्थ कंप्यूटर साइंस 2024-25 वाली प्लेलिस्ट में जाके आप पूरी देख सकते हैं। तब तक के लिए good bye and take care, और बेल आइकन को जरूर प्रेस करके रखें क्योंकि जल्दी स्टैक की वीडियो अपलोड होने वाली है, ठीक है। चलिए good bye and take care.